थायराइड को कंट्रोल करने के लिए आपको बेहतरीन से उपाय बता रही हूँ। थायराइड चाहे आपको कौन सा भी हो, एक तो मोटा होने वाला थायराइड होता है दोस्तों जो फुला देता है शरीर को, और एक पतला होने वाला। तो कौन सा भी थायराइड है, इसमें एक हाइपर थायराइडिज्म होता है जो पतला कर देता है इंसान को, और दूसरा हाइपोथायराइड दोस्तों जो इंसान को फुला देता है। थायराइड दोनों ही शरीर में जिनको हो जाते हैं दोस्तों वो बेकार होते हैं। इसमें क्या होता है थायराइड में, ये ऐसी बीमारी है दोस्तों किसी भी उम्र में हो सकती है, लेडीज को हो सकती है और जेंट्स को भी ये समस्या हो जाती है। इसमें लक्षण क्या दिखाई देते हैं आपको, जैसे आपके जो गले की थायराइड ग्रंथि होती है ना, गर्दन के सामने की एक छोटी सी जो तितली के आकार की ग्रंथि होती है वो साइज में बड़ी हो जाती है, और उसमें जिन लोगों को थायराइड होता है ना उनमें हार्मोन का जो असंतुलन होता है वो बना रहता है दोस्तों। कभी जिनको हाइपोथायराइड है उनकी ग्रंथि के जो हार्मोन होते हैं वो स्लो पड़ जाते हैं, हाइपरथायराइड जिनको है वो ज़्यादा सक्रिय हो जाते हैं। तो इस तरह के लक्षण आपको दिखाई देते हैं। अब बता देती हूँ जो हाइपोथायराइड है उसमें आपको किस तरह के अलग से लक्षण दिखाई देंगे। हाइपोथायराइडिज्म में दोस्तों जिनकी भी थायराइड ग्रंथि कम सक्रिय होती है ना, उनको क्या होता है, एक तो उनका वजन तेज़ी से बढ़ता है, वो हार्मोन नहीं बना पाती है, इसके कारण मेटाबॉलिज्म जो होता है वो धीमा पड़ जाता है और इसके कारण उनको जो है वजन बढ़ने की समस्या सबसे ज़्यादा होती है, आलस्य बहुत ज़्यादा होता है, थोड़ी सी ठंडी में ही उनको बहुत तेज़ ठंडी लगने लगती है, जोड़ों में दर्द हो जाता है, उदासी हो जाती है, अपने आप में ही उदास रहने लगते हैं, कमजोरी महसूस होती है और चेहरे पे जो है ना सुस्त भाव, स्वेलिंग हो जाएगी, बहुत अधिक उनको थकान होती है, शरीर में धीमापन हो जाता है दोस्तों, काम करने का बिल्कुल भी मन नहीं होता है। तो इस तरह के लक्षण दिखाई देते हैं। जिनको हाइपर थायराइड होता है उनकी थायराइड ग्रंथि जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है हार्मोन बनाती है दोस्तों, इससे उनको शरीर की कई गतिविधियां जो है ना उसकी प्रभावित होती हैं, जैसे दिल की धड़कन बहुत तेज़ हो जाती है, कई बार उनको घबराहट बहुत ज़्यादा महसूस होती है, वजन धीरे धीरे करके बिल्कुल दुबला पतला हो जाता है इंसान दोस्तों, भूख अच्छी लगती है, खूब लगती है, दस्त और बार बार जो है उनको टॉयलेट जाने की समस्या हो जाती है। गर्मियों में उनको बहुत अधिक पसीना आता है और उनका जो मासिक धर्म होता है ना जैसे महिलाओं का, वो भी डिस्टर्ब हो जाता है दोस्तों, और उनकी जो त्वचा होती है वो भी बहुत नाजुक हो जाती है। जैसे हाइपोथायराइड वालों की शुष्क हो जाती है त्वचा, इसमें उनकी त्वचा बहुत नाजुक हो जाती है दोस्तों। तो इसके लिए आज मैं दोनों थायराइड में कौन सा भी थायराइड आपको है तो आप ये नुस्खा आजमा लेना। ऐसा नुस्खा बता रही हूँ जो हर तरह से कंट्रोल करेगा।
थायराइड को दोस्तों। और इसमें आपको कौन से थायराइड में क्या चीज़ें खानी है और किन चीज़ों के परहेज रखने हैं, सारी चीज़ें आपको बताऊंगी, तो वीडियो में आप बने रहना। सबसे पहले यहाँ पे आप देख रहे हैं हमारे पास है दोस्तों दो चीज़ें हमने यहाँ पे ली है, दोनों सीड्स हैं। एक तो यहाँ पे हमने तिल्ली ली है, सफ़ेद वाले तिल के बीज। दूसरी हमने अलसी ली है दोस्तों, ब्राउन कलर की अलसी है, सफ़ेद वाली तिल्ली है। दोनों चीज़ आपको अपने घर में रखनी चाहिए जिनको भी थायराइड है, चाहे मोटा होने वाला थायराइड है या फिर पतला होने वाला, दोनों में ये काम करेंगे, दोनों पे ये असर करते हैं, बहुत बढ़िया वाला, आपको बहुत फ़ायदा देंगे अगर आप ये आजमाते हैं तो। आपको दोनों ही चीज़ लाकर रखनी है और दोनों ही चीज़ों को आपको अलग अलग रखना है, दोनों को अच्छे से ड्राई रोस्ट करना है जब तक कि ये एकदम चिट चिट करके उछलने लगे तब तक। ठंडा होने के बाद में जार में डाल लेना। अलसी जो होती है दोस्तों, इसका स्वाद कुछ खास नहीं होता है, खाने में शायद आपको ना आए, टेस्ट अच्छा नहीं होता है इसका, लेकिन फ़ायदे इतने होते हैं इसके। थायराइड को कंट्रोल करने के साथ साथ आपके शरीर में बेहद फ़ायदे, बहुत सारी कमजोरियों को दूर करेंगी दोस्तों ये सब, मतलब आपके जोड़ों के दर्द के लिए, स्किन के लिए, हड्डियों के लिए, घुटनों में जो ग्रीस कम हो जाता है उसके लिए, बालों के लिए, नाखूनों के लिए, सब चीज़ों में ये फ़ायदा करती है। और दोनों ही चीज़ ऐसी हैं, इनको आप ले सकते हो। आपको दिन भर में सिर्फ एक चम्मच अलसी के बीज खाने हैं। आप चाहे तो इसे पाउडर बनाकर फांकी के जैसे फाँक कर और ले सकते हो, लेकिन ध्यान आपको ये रखना है इसमें इनको कच्चा नहीं खाना है, चाहे आप सफ़ेद तिल ले रहे हैं या फिर अलसी ले रहे हैं, दोनों को आपको ड्राई रोस्ट करके ठंडा करके इसका पाउडर बना लेना अलसी का। और तिल जो होते हैं ना, इनका स्वाद अपने आप में ही बहुत बढ़िया होता है। जब आप खाते हैं ना इन्हें फाँक कर तो सौंधा सौंधा एकदम बढ़िया टेस्ट आता है। एक चीज़ का ध्यान रखना आप खाते समय, अगर आपके पास ज़्यादा गर्मी है, गर्मी का मौसम है, तो आप अलसी के एक चम्मच बीज पानी में भिगो कर भी खा सकते हो। शाम को एक चम्मच बीज भिगो दें, सुबह उठ के उसे चबा कर खा लें आप। इसी तरीके से तिल अगर आप भिगो कर खाना चाहते हैं तो शाम को एक चम्मच तिल भिगो देना, सुबह उठ के छान लेना, पानी को फेंक देना और सिर्फ तिल चबा कर खा लेना, तो इनकी गर्मी निकल जाती है। आप इसे गर्मियों के मौसम में भी खा सकते हो, दोनों ही चीज़ को भिगो कर। अगर आप इन्हें भिगो कर लेना चाहते हैं तो आपको इन्हें ड्राई रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट भिगो सकते हो। अगर आप फाँक कर खा रहे हैं इसको, आपके पास ठंडा मौसम है, तो आप डायरेक्ट जैसे ड्राई रोस्ट करके मैंने बताया है, आप चबा कर खा सकते हो। दिन भर में एक चम्मच तिल और एक चम्मच अलसी। अलसी का आप पाउडर बनाकर एक गिलास पानी के साथ में भी फांकी के जैसे ले सकते हो। इसके बाद में अगली जो चीज़ है हमारे पास वो है दोस्तों मुलेठी।
मुलेठी का पाउडर आप अपने घर में रख सकते हो और साबुत जो लकड़ी आती है मुलेठी की वो भी रख सकते हो। दोनों में से जो आपको आसानी से मिल जाए। बस रोज़ाना आप सुबह सुबह जो चाय लेते हैं ना आप, उसकी जगह पे चौथाई चम्मच मुलेठी पाउडर डाल के एक गिलास पानी में उसको बॉईल करना, जब वो आधा रह जाए उसके बाद में आपको ले लेना है, उसको ठंडा होने देना और उठाकर पी लेना। गरम गरम पीने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको मुलेठी के फ़ायदे चाहिए। इसी तरीके से लगातार आप इनको तीन महीने लेना दोस्तों और फिर देखना आप कमाल। अगर किसी की थायराइड की दवा चल रही है तो इसके साथ साथ आपको सबसे पहले टेबलेट लेनी है। दोनों जो अलसी और तिल वाले नुस्खे उसको दिन में कभी भी आप ले सकते हो। जो मैंने यहाँ पे मुलेठी का नुस्खा बताया है आपको, इसको सिर्फ आप सुबह चाय के टाइम पे लेना, अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो बहुत बढ़िया है थायराइड के लिए। ये था हमारा नुस्खा दोस्तों। इसके बाद में आपको जिनको भी हाइपोथायराइड है उनको किन चीज़ों के परहेज रखने हैं, इसमें आपको फैटी फूड, फ्राइड फूड, ज़्यादा जो मीठा रहता है वो चीज़ें, मैदा की बनी हुई चीज़ें दोस्तों, प्रोसेस्ड फूड जो होता है ना वो पूरी तरह से आपको बंद कर देना है। और सब्जियों में आपको कैबेज, ब्रोकली, सोया ये चीज़ें खानी बंद कर देनी है। इसके साथ साथ जिनको पतला होने वाला थायराइड है दोस्तों उनको ये चीज़ें खानी चाहिए। पनीर खा सकते हो आप रोज़ाना, थोड़ा बहुत दही खा सकते हो, दूध ले सकते हो, डेयरी प्रोडक्ट आपको पूरी तरह से लेने हैं। इससे आपके जो थायराइड है वो कम किया जा सकता है दोस्तों। इससे शरीर को आपके कैल्शियम मिलेगा, विटामिन मिलेगा और मिनरल मिलेंगे जो आपके शरीर को हेल्दी बनाएंगे। जो कच्चा नारियल होता है वो खाना, इससे थायराइड बहुत अच्छे से कंट्रोल होता है। कच्चा नारियल जो होता है रोज़ाना सुबह खाएंगे तो आपका मेटाबॉलिज्म जो है मजबूत होगा दोस्तों। ये थे हमारे आज के नुस्खे दोस्तों थायराइड को कंट्रोल करने के। दोनों ही कंडीशन में आप ये ले सकते हो। दवाई खाना बिल्कुल भी बंद ना करें, इसके साथ साथ आप अपनी टेबलेट भी लेते रहे। वीडियो अगर पसंद आए तो आपको लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।